दोस्तो योगी के जिले में कोई अफराद हो तो योगी बरदास्त नहीं करते चाहे कोई कितना भी बड़ा अफसर अधिकारी क्यों नहीं हो योगी किसी को भी नहीं बख्षते एक सीओ अधिकारी रिस्वत लेते पकड़ा गया योगी ने गुस्से से आग बुबुला होते वे उस अदिकारी को अपसर से शिपाही बना दिया तो दोस्तों क्या है पूरा मामला? मैं आपको विस्तार से बताता हूँ दोस्तों आपको बता दू कि योगी जी का रामपूर के शी ओपर शक्त एक्षन हुआ है उत्रपर्डेश की सियम अपने शक्त तेवर की वज़े से जाने जाते हैं अपसर पर योगी की गाजगीट तो रोने लग गया है शीम योगी कभी-कभी ऐसे एक्षन लेते हैं जोकी विशेस रूफशे चर्चा का विशेव बन जाते हैं योगी के इस एक्षन को देखकर सारे पुलीश करमचारी कांप उटे हैं। बताया जा रहा है कि भ्रष्टाचार करने वाले अधिकारियों को उनको उत्रपरदेश के शियम छोड़ेंगे नहीं। योगी के राज में अगर कोई भी शरकारी करमचारी भ्रष्टाचार करता है या भी कोई घूसखोरी करता पकड़ा गया तो शियम योगी उसको नहीं छोड़ेंगे। योगी शिरफ बोलते नहीं हैं, करके भी दिखाते हैं। योगी जी जब से उत्रपरदेश के मुख्यमंत्री बने हैं, तब से उन्होंने अपनी शरकार को बहुत अच्छे से संब आला हुआ है। तो दोस्तों आपको बता दूँ कि योगी ने जब से अपनी कूर्सी संबाली है, तब से भ्रष्टाचार, माफिया और अफराधियों को खतम करने में लगे वे हैं। योगी ने अपने मन में पक्का कर लिया है कि देश में होने वाले भ्रष्टाचार, बताया जा रहा है। योगी ने एक बार भी नहीं शोचा उस अपसर को सिफाई बनाते वे। बताया जाता है कि विद्या किशोर को 2021 में। उत्तरपरदेश के रामपूर जिले में DSP अपसर की कूर्सी दी गई थी। विद्या किशोर के पोस्टिंग के दोरान रिश्वत ल पर भ्रष्टाचार के कई आरोप लगे थे। यहां तक की एक महिला ने उस पर आरोप लगाया था कि श्वामी विविकानंद के शंचालक के विनोध यादव और ततकालीन इंस्पेक्टर रामवीर यादव ने उसके शाथ गैंग रेप किया है। इस घटना को लेकर भी उ पांच लाग की घूश लेते वे शी ओ विद्या किशोरी का एक मामला सामने आया था जो कि सोचल मीडिया पर वाइरल भी हुआ था। इसके बाद आरोपी रामवीर यादव और विनोध यादव पर एफायार भी दर्च की गई थी। तो दोस्तों आपको बता दूँ कि पर आरोप लगे हैं। वैसब शही और योगी जी ने पूरी जानकारी की रिपोर्ट भी वांगी है। अब योगी ने शक्त एक्सन लेते वे डिप्टी एश्पी को फिर से हवलदार सिपाही बना दिया है। कुल मिलाकर कहा जाए तो योगी जी जब तक अपनी शरकार में शीयमपद पर है। तो ऐसा कोई भी बुरा काम नहीं होने देंगे। चाहे वो फिर घूस खोरी का हो या फिर ध्रश्टाचारी करने का। कोई भी क्रमचारी बकसा नहीं जाएगा। आपकी इस खबर को लेकर क्या राई है हमें कमेंट करके जरूर बता सकते हैं। दोस्तो आप हमारी वीडियो को लाइक और शेर जरूर कीजी का। ताकि यह वीडियो उन तक पहुंच जाए जो इस चैनल तक नहीं पहुंच पाये हैं। यहां तक बने रहने के लिए धन्यवाद। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई खबर के साथ तब तक के लि लेकिन इन सब की जानकारी IAS Vandana Trivedi जो की SDM पद पर थी। उनको मिली तो देखिए उन्होंने कैसे पहुंच कर शबकी हवार टाइट कर दी। सबसे पहले आप यह क्लिप देखिए 20 से 25 सेकेंड का। उसके बाद आपको आगे डीटेल्स में बताते हैं क्या कुछ हुआ। तो आप यहाँ पर साप साप देख रहे हैं दोस्तों की कैसे वंदना त्रिवेदी ने उस मुस्लीम गड में पहुंच कर डंडा सब अपने हाथ में लियावा है। और माइग में अनौसमेंट के साथ बुल्डोजर चलवा रही है। दोस्तों इसके लिए आप जरूर लाइक देना। बहादूर आईएस के लिए जो की जिगर दिखा कर अवेद रूप से काम करने वाले मुस्लीम या फिर कोई भी सक्षो उस पर कारवाई कर रही है। इसके लिए इस बहादूर आईएस को लाइक जरूर देना। और दोस्तों आपको डिटेल में बताते हैं कि कहां पर आखिर इस तरह से हुआ है। कबरिस्तान बना रहे थे ल लेकिन कब जात कम होने की बजाय बढ़ता गया और ऐसे में एक दिन वंदेना त्रिवेदी डंडे और लावडी स्पीकर के साथ उस जगाह पर पहुंची और उन्होंने तुरंथी तोड़ फोड़ सुरू कर दी। आपको पता दे कि ये एक कबरिस्तान है जिसके आसपास लगभग एक एकर जमीन है और इस जमीन के आसपास करीब 10 लोगों ने अलग-अलग काम धंदे शुरू कर दिये जिन मेंसे कुछ लोगों ने बजरी के धेर लगा दिये तो कुछ लोगों ने गोबर इकटा करना शुरू कर दिया और ऐसे में ये लोग हट नहीं रहे थे ब जब SDM ने रेवेन्यो विबा की टीम बनाकर जांच करवाई तो पता चला कि कागजों पर या जमीन कबरिस्तान के नाम पर है जिसके बाद SDM वंदरनात त्रिवेदी पुलीस और प्रिशासन के लोगों को लेकर मोहके पर पहुँच गए और खुद वहां मोजूद लोगों क को भगाया और कबरिस्तान की जमीन को शमतल कर दिया इसके साथ ही SDM ने वहां के लोगों को चेतावनी भी दे दी कि फिर कोई इस जमीन पर कबजा ना करे और अगर ऐसा करेगा तो उसके खिलाफ एफायार भी होगी और उसके साथ शक्त कारवाई भी की जाए बतादे कि ज इलचस्प बात तो यह है कि इस जमीन पर लोग लगभग 30-40 साल से कबजा जमा कर बैठे वे थे और उस पर इन्होंने अपनी रेत बजरी भी रखी वी थी ऐसे मैं SDM ने आकर इसी रेत बजरी का इस्तेमाल करते वे जमीन को समतल यानी की बराबर कर दिया और ऐसे मैं मोके पर भीड इकटा हो गई तो SDM ने खुद हाथ में डंडा लेकर भीड को मोके से हटने के लिए कहा ऐसे मैं अब जो लोग इस कबजे की खिलाब थे वे सबी लोग इस कारवाई के बाद शियम योगी और योगी सरकार की जमकर तारीव करने लगे और उनको ये भी यकीन है कि ये जो जमीन कबरिस्तान के नाम पर थी वे जल्द ही इसके इस्तवाल करने लायक हो जाएगी ऐसे मैं दोस्तों इस खबर के बारे में आपकी क्या राई है हमें कमेंट करके जरूर बताए और साथ इस वीडियो को जदा से जदा लायक और शेयर जरूर करें